अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से मटन के सीख कबाब। आप देख सकते हैं कितने मज़ेदार से बने हैं। मैं आपको एक खोलकर दिखा देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए क्या बढ़िया लग रहे हैं और कितने सुपर soft हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मटन के सीख कबाब बनाते हैं आज के। चलिए, जैसे आप सब जानते हैं सीख कबाब के लिए कीमा इस्तेमाल होता है, बट मेरे यहाँ जब कीमा आता है ना तो बहुत ज़्यादा कभी चर्बी हो जाती है उनसे, कभी कम चर्बी हो जाती है। और कीमे से क्या होता है ना, पानी कितना भी नितारो नितरता नहीं है, फिर उसके वजह से है ना सुकड़ जाती है हमारी ये सीख। इसके लिए हमेशा मैं क्या करती हूँ मालूम है, बोनलेस मटन मंगा लेती हूँ, उसे साफ करके दो तीन पानी से धो लेती हूँ और नितारने के लिए छन्नी के ऊपर साइड पर रख देती हूँ। जब कम्प्लीटली नितर जाता है और ड्राई हो जाता है ना, सूख जाता है, पानी बिल्कुल भी नहीं रहता है, उसके बाद मैं इसका कीमा बना देती हूँ हमेशा। आप चाहें तो आप ऐसा भी कर सकते हैं और अगर आपको कीमा लगता है सही तो आप कीमा ले सकते हैं। एक ब्लेंडर जार के अंदर डाल दीजिए थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया धोया हुआ साफ है ये, और दो तीन हरी मिर्चियाँ मैं डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, मुझे ज़्यादा स्पाइसी नहीं चाहिए। ये एक मीडियम साइज़ की प्याज है, उसे मैंने बारीक यानी कि छुंदा काटा है और सबसे पहले तो इसका पानी निचोड़ने के बाद डालिए। अब तीन ब्रेड मैं इसे हाथों की मदद से तोड़कर डाल देती हूँ और इसे ढक कर बहुत अच्छा ब्लेंड कर लीजिए। जब अच्छा ब्लेंड हो जाए, बारीक हो जाए, तो इसके अंदर आधा किलो गोश्त डाल दीजिए पीसेस जैसे मैंने किया। आप चाहे तो चना बूटी भी करवा सकते हैं। मुझे हल्का सा गीला लग रहा है तो मैं इसे किचन टॉवल की मदद से थोड़ा सा ड्राई आउट करके डाल रही हूँ, बट अगर आपका ड्राई हो ही गोश्त तो ऐसे ही एज इट इज डाल दीजिए। अच्छा, मैंने पूरा साबुत 500 ग्राम ही गोश्त डाल रही हूँ, आप चाहें तो 450 ग्राम गोश्त डालें और 50 ग्राम आप चर्बी भी डाल सकते हैं। अब इसे डालकर बहुत अच्छा ब्लेंड कर लीजिए। अच्छा ब्लेंड हो जाए तो इसे एक भगोने में या फिर एक थाली में निकाल लीजिए। इसमें डाल दीजिए एक छोटे चाय का चम्मच नमक, एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, थ्री फोर छोटे चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स। बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए दो तीन मिनट तक। अच्छा, मैं वो डालना भूल गई अदरक <laughs> लहसुन का पेस्ट एक्साइटमेंट में, तो एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट में डाल देती हूँ और इसे भी मिक्स कर कर दो तीन मिनट तक मिक्स कर रही हूँ और उसे ढक कर एक दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। अब मिनिमम आप आधा घंटा रखिएगा सो that सारे जो मसाले हम डालें वो अच्छे से एम्बाइब हो जाए ना हमारे कीमे के अंदर। चलिए, मेरे पास दो घंटे थे तो मैंने मैरिनेट करने दो घंटे रखा था। अब मैंने निकाल लिया है दो घंटे बाद। एक वाटी रख दीजिए स्टील की, उसके ऊपर गरम करा हुआ कोयला रख दीजिए। कोयले के ऊपर क्विकली तेल, घी या मक्खन डालें, ढाके क्विकली और उसके ऊपर कुछ वजन रख दीजिए। पाँच दस मिनट के लिए ऐसे ही रहने दीजिए। पाँच दस मिनट हो जाए तो निकाल लीजिए ये कोयले को और फेंक दीजिए। तो ये डूंगा से यानी कि कोयले के खुशबू जब आएगी हमारे सीख के अंदर तो और मज़ेदार लगेगी। चलिए, मैंने एक बार इसे मसल लिया और तेल लीजिए थोड़ा सा हाथों के अंदर लगाइए और मीडियम पोर्शन लीजिए और ये जो सीख है यानी कि ये जो स्टील के सलिए हैं इसके ऊपर इस तरीके से लगा दीजिए, थोड़ा ब्रॉड लंबा कर दीजिए उसे हाथों की मदद से, उंगलियों से इस कदर शेप दे दीजिए और ये बन गया। मैं इसे साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से मैं बाकी के भी सीख बना लेती हूँ। आप चाहें तो पेंसिल ले सकते हैं अगर आपके पास ये सीख ना हो, ये जो स्टील के सलिए ना हो तो, या फिर कांडी भी ले सकते हैं। हाँ, वो जो कांडी आती है, लेकिन थोड़ा एक घंटा आपको कांडियों को भिगाना पड़ेगा, उसके बाद इस्तेमाल कीजिएगा। अब मैं क्या कर रही हूँ, डायरेक्टली इसे सबसे पहले ग्रिल कर लेती हूँ गैस के ऊपर रखकर, और इसे उलट-पलट करते हुए इसे चारों ओर से जब कलर चेंज हो जाता है उसके बाद मैं इसे निकाल कर साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से सारे मैं ग्रिल कर लेती हूँ। तो अभी आप बोलेंगे कि ये तो कच्चे हैं जुलेखा, बराबर बात है ये कच्चे हैं, लेकिन ये हम स्टेप क्यों कर रहे हैं, वो इसके लिए कर रहे हैं क्योंकि क्या होता है ना, शेप नहीं मिलता है जब हम फ्राइंग के लिए जाते हैं। आप भी बहुत बार नोटिस किए होंगे क्योंकि शेप नहीं आता है वो, जब हम उसमें डाल देते हैं तो सुकड़ पुकड़ के बेचारे <laughs> इतने से हो जाते हैं। तो ये बस हमारा शेप रिटेन रहे इसके लिए मैं यहाँ पहले थोड़ा सा ग्रिल कर लेती हूँ डायरेक्टली गैस के ऊपर, और उसके बाद मैं तवे के ऊपर इसे फ्राई कर लूंगी क्योंकि अभी कच्चे हैं ना। तो इसी तरीके से मैंने सारे ग्रिल कर लिए हैं। अब मैंने तो आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था, आप चाहें तो वहीं से ही प्रोसीजर शुरू कर सकते हैं। एक फ्राई पैन के अंदर थोड़ा सा घी डाल सकते हैं, तेल डाल सकते हैं, मैंने तो बटर डाला है और मक्खन हल्का सा ही मेल्ट हुआ तो यहाँ पर मैंने डाल दिया सीख, और इसे मीडियम आंच करके तकरीबन एक मिनट तक फ्राई होने दें। ये जो हमारा फ्राई पैन है उसे इस कदर आप बार-बार चलाते रहें कि जो हमारी सीख है वो चारों ओर से अच्छे से फ्राई हो ना। जब एक मिनट हो जाए तो मैं कर देती हूँ स्लो आंच, और स्लो आंच करके उलट-पलट करते हुए तकरीबन 10-11 मिनट तक ये सीख को पका लेती हूँ, क्योंकि ये मटन है ना, मटन गलने के लिए थोड़ा समय लगेगा। अब यहाँ बात ये है कि बाय the time 11 minute हो जाएंगे स्लो आंच पर तो उन्हें हल्के हल्के और अच्छे खासे डार्क स्पॉट्स हमारी ये जो मटन है, इन, सीख है, इनके ऊपर आ जाएंगे। लेकिन अगर फ़र्ज़ करो नहीं आते हैं, स्लो आंच पर आपने रखे हैं 10-11 मिनट तक पकाकर और नहीं आते हैं अगर स्पॉट्स, तो आप क्या कीजिए, मीडियम आंच कर दीजिए और लास्ट का एक मिनट उसे मीडियम आंच पर जब तक ग्रिलिंग स्पॉट्स जैसे डार्क स्पॉट्स ना आ जाए तब तक उसे पकने दीजिए, क्योंकि 11 मिनट के 10-11 मिनट के अंदर तो आराम से ये जो मटन है ये पक जाएगा कीमा। तो ये आप देख सकते हैं कि बढ़िया सी सीख बन चुकी है, माशाल्लाह लज्जतदार भी उतनी ही है। तो इसे बढ़िया सी एक प्लेट में निकालें और हरी चटनी के साथ सर्व करें। वैसे हरी चटनी का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। और हाँ, प्याज और नींबू साइड पर ज़रूर रखिएगा और इसे सर्व कीजिए। तो ये बन गई हमारी बढ़िया सी मज़ेदार सी mutton seekh kabab. अच्छा, मैं ये जो साइड पर जिसमें मैंने मक्खन में फ्राई किया था ना, वो भी मैं इसके ऊपर डाल देती हूँ हमारी सीख के ऊपर, कि सूखी सूखी ना लगे और, और फ्लेवरफुल लगे ना।
अब ये बात है कि जब मैंने वो सलिए के अंदर सीख के अंदर डाला और उसे डायरेक्टली गैस के ऊपर ग्रिल किया, अगर आपने नहीं करना है तो वो आप स्टेप स्किप कर सकते हैं। सलिए के अंदर शेप दे दे के सलिए में से निकाल लीजिए और साइड पर रख दीजिए, सब बन जाए तो फिर उसे डायरेक्टली तवे के ऊपर ग्रिल कर लीजिएगा, सेक लीजिएगा मक्खन या असली घी या तेल डालकर। अच्छा, अगर आपके पास वो सलिए ना हो, सीख जिसे कहते हैं, या फिर कोई भी चीज़ कांडी है या फिर पेंसिल है, कुछ भी नहीं है, कोई बात नहीं, हाथ से शेप दे दीजिए। और हाथ से शेप देने के बाद सारों को जब शेप दे दे तो ये जो तवा है इसके ऊपर मक्खन या फिर तेल डालें और इसे फ्राई कर लीजिए 10-11 मिनट तक, तो बन जाएगी हमारी सीख। तो ये देखिए क्या बढ़िया सी सुपर सॉफ्ट बनी है, आप देख सकते हैं, और टेस्ट में भी बड़ी लजीज है, ज़रूर बनाइएगा। इसी तरीके से मैंने मटन की रेसिपीज़ खूब सारी बनाकर मेरे चैनल पर अपलोड किए, लिंक सारे डिस्क्रिप्शन के अंदर है, इनफैक्ट प्लेलिस्ट ही है, आप चेक कर लीजिएगा। हरी चटनी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।